नमस्कार दोस्तोर ये स्क्राइब में आप सभी लोगों का स्वागत है आज की इस लेक्षे में संशित्य किन्तु आती महात्रपूर्ड जो है बिंदु पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं जो की विभीर्ण प्रकार के परिच्छाओं में प्रारंभी का स्तर पर साथ छातका की आताः सब्सक्रा में एक का चलू मिलता है और इस जानकारे के आधार पर आप उससे मिलते हैं आप कई और सवालों को कर सकते हैं जहां मिलान वाले जो है किसन पूछतें वहां से भी आप लोगों को अतर जो निकालनाने वे बहूत ही आसानी होगी तो यहां पर आप देख रहे हैं कि वाइब बोर्ड पर जो लिखा हुआ है कि R5 और रूपया 5 इन दोनों में जो क्या अंतर है इससे हम इन दोनों देशों की जो राजधानी और यहां की मुट्रा के बारे में जो जानकारी क्राथ करते हैं तो जैसा कि R5 है R5 उन देशों का समू है जिन देशों की मुट्रा का नाम वो R से प्रारम होता है और ऐसे देशों की संख्या 5 है वहीं पर इस 5 का मक्तब यह है कि उन 5 देशों का समू है जिनकी मुट्र रूपया है क्योंकि कई बार यह भी सवाल पूछता है तो इसके आधार पर जो है मिलान जिसमें जो है ब्राजील, रूश, भारत, चीन और दक्षली अफ्रीका, ये जो है पांच देश हैं, ये पांच देश हैं, इसमें ब्राजील का जो है, रियल है, मुद्रा का नाब, और रूश का जो है, रूबल है, भारत का रूपया है, चीन का रेंग मिन भी, तिसका एक नाम जो भी, यूवान भी है, दक्षली अफ्रीका का रेंड, अब यहां पर आप देख रहे हैं, कि इन पांचों देशों से सम्बंदित, जो इनकी मुद्रा है, वो आर से ही प्रारम होता है, इसलिए इन पांचों देशों के जो है, समुख को हम लोग आर फाइब के नाम से जाना जाता है, ये आर फाइब का इंपोर्टेंस, आपकी ज सिबिल सेवा परिछा के दूसरे चर में, मुख्य परिच्छा में, टिपडी या से सम्मदित, लेखन से सम्मदित सवाल का उक्तर देते हैं, क्वहां पर पर 50, 117, 1500 सब्दों में टिपडी आती है, तो वहां पर ऐसे भी जो है, ग्रुप का नाम देदेता है, जिस पर आपक वो ब्राजीलिया है, ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया है, रूस की राजधानी जो है मास्को है, इसी तरीके से भारत की जो राजधानी है वो दिल्लिया आप लोगों को पता ही है, उसमें बतानी की ज़रूरत नहीं है, और इसी तरीके से चाइना की जो राजधानी है वो वीजिन है बीजिन है और दक्षणी अफ्रीका की राजधानी को थोड़ा सा हम लोग जो है समझने का प्रियास करेंगे कि कुछ ऐसे दुनिया में देश जहां पे अलग-अलग कारियों के लिए अलग-अलग मुख्याले बना दिया गया है इसलिए वहां पर जो है जो है वह प्रिटोरिया है कि तो इसकी दूसरी राजधानी जो है ब्लाम-फोंटेन भी इसकी एक जो है राजधानी है और इसकी अगली राजधानी जो है वह केप टाउन है अब हम यह देखेंगे कि वह किस तरीके से तीनो राजधानिया है जब सामाने रूफ से आपको प बुद्धाइब का उत्तर होगा तो आप वहां पे प्रिटोरिया लगाएंगे और द्यातव्य है यह प्रिटोरिया जो है पासे प्रशासनीक राजधानी भी इसका है ब्लामफोंटेल में, न्याइक में भी प्राप पहला वर्ड़्थ है वह आधा अर्धा वहा घान गाया बचा किवेश सरकार तो यहां तीनों चहेटर और काम के लिए अलग राजदानिया जमें बनाई गई है अब यहां पर Its harness देखा जाने की चारीना की राजदानी ही डुनिया का जोरा सबसेेशदा जन संख्या वाला देश तो ईंडिया का दूसरी जन ब्राजील की महत्रपूंद में सेश्टा है कि यह चेत रफल और जन संख्या दोनूं हिमांक्यट ह Girondi जानकारी जो इस संचित लेक्ट्चेट के माध्यम से आप लोगों को प्रॉइट करवाय जा रहा है और आपके समझ में कुछ ऐसी महात्रपूंट जानकारी का समावेश कराया जा रहा है जिसे परिच्छा में इस सेक्षन या अन्य सेक्षन से पूछी जाने या तो परते चुरूब से उत्तर को निकालने में सहयोग करता है दो वाले सवालों में आईसे यहांपे टौटीक ही रखा गया है तो यह जानकारी आप लोगों को इस तरीके से होती है इसमें एक और जांकारी हम आप रोगों को जोड़ना चाहेंगे यह जो आरफाइब का देश है इसी को ही जो है ब्रिक्स इसमें पहला जो ब्रिक है और एक यस है ब्रिक्स जो है इसकी अस्थापना 2006 से ही जो प्रारम की गई थी दिभिन प्रकार के मंचों के माध्यम से लेकिन 2009 स्थापना हुई और 2010 स्थापना गया इसमें इसमें साउथ अफ्रीका भी जो गया इसलिए यह जो ब्रिक्स के स्थान पर ब्रिक्स हो गया और 2001 स्थापना जिम ओ नील द्वारा परियोग में लाया गया और ब्रिक्स जो है दुनिया के उभरते हुई अर्थब्योस्था वाले देशों का जो समू हुआ है जो साजह मंचों के माध्यम से आपसी सहयोग के द्वारा पिकास के उच अस्तर और लक्ष को प्राप्त करने का परियास करता है तो कुल मिलागरने जो प्रिक्स हो गया और r5 ब्रिक्स से शमंदित करने का प्रियास कि ताकि यहां से इवी अप लोगों के पूशा जाय इस में भारत, नेपल, पाकिस्तान, स्री लंका और इंडोनेसिया को सांविल क्या जाता है, यह सभी देश एस आं कहीं है आपके कारण से उसी भी प्रूसी तो उनकी संख्या को देखा जाये तो उनकी संख्या नौ है हाला कि इस पर भी एक लेक्चेर अप्लोट किया गया आप लोगों के लिए जहां से आपको बहुत अच्छी और अस्पश्ट रूप से जानकारी जो प्राप्थ होगी तो यहां पर आज के लेक्चेर में हम लोगों ने आर फाइब और रूपे फाइब के बीच में जो है जो आसके तो आज के संचित वीडियो में इस इतना ही पुर्ण अगले लेक्चेर में नई जानकारी के साथ आप से मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार